सो हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है फिर से एक और market analysis वीडियो के अंदर। एंड आज की इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं Nifty फिफ्टी की, उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं BANK NIFTY को, उसके बाद हम लोग अपना MidCapnifty की Expiry को देखने वाले हैं कि मंडे के दिन मार्केट में MidCapnifty की Expiry है तो उसके दिन आप लोगों को कौन सा सेटअप चाहिए होता है, Hero zero का सेटअप। अब कौन सी साइड में आप लोग Hero zero की मार्केट के अंदर प्लानिंग कर सकते हो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एंड सपोर्ट एंड मार्केट के अंदर कहाँ पे आप लोग रेजिस्टेंस बना सकते हो उसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है अगर Hero zero मार्केट में MidCapnifty के अंदर आपको प्लानिंग करनी है तो आप लोगों को एग्जैक्ट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पता होना चाहिए। एंड एक मार्केट में बड़ा मोमेंटम आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, कैप्चर करना पड़ेगा, जिससे कि मार्केट में आप लोग Hero zero प्लानिंग कर पाओ। तो उससे पहले हम लोग Nifty की एनालिसिस करते हैं एंड उसके बाद BANK NIFTY की, एंड लास्ट में हम लोग MidCapnifty में देखते हैं कि Hero zero के कौन से लेवल्स होने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग Nifty फिफ्टी की एनालिसिस करते हैं एंड इसके अंदर देखते हैं मार्केट में कि सेलर एंड बायर्स की पोजीशन हम लोगों को कहाँ पे देखने को मिल रही है एंड उसके बाद हम लोग क्या व्यू अपना बना सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देखोगे मार्केट में कि तीन तारीख के दिन मार्केट हमें क्या मिलती है, ओपन मिलती है। उसके बाद देखो अच्छी खासी मार्केट गैप अप थी, लेकिन ये जो सेलिंग आती है ना अचानक से मार्केट में छोटा सा रिट्रेसमेंट हुआ था एंड इस छोटे से रिट्रेसमेंट में मार्केट ने क्या किया, जो भी नए बायर्स थे ना जिन्होंने बाईस हज़ार चार सौ साठ के रिट्रेसमेंट से या फिर आप लोग बोल सकते हो बाईस हज़ार पाँच सौ के रेजिस्टेंस लेने के बाद बाईस हज़ार पाँच सौ का मार्केट ने ब्रेकडाउन किया। उसके बाद जो भी नए सेलर आए थे ना कि बाईस हज़ार पाँच सौ साइकोलॉजिकल नंबर है उसका मार्केट ने ब्रेकडाउन किया, तो उसके बाद वाले सारे जो सेलर थे उनको मार्केट ने निकाल दिया ये छोटा सा रिट्रेसमेंट करके। एंड उसके बाद वापस से मार्केट में अच्छी खासी सेलिंग दिखी है एंड अगेन मार्केट ने सपोर्ट बनाया है बाईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस के लेवल का। तो अब यहाँ पे देखो ये सेलिंग क्या हमें इंडिकेट करती है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे मार्केट में जस्ट एक कैंडल मार्केट में ग्रीन बनी, उसके बाद मार्केट में अच्छी खासी सेलिंग हमें देखने को मिल रही थी। अब मार्केट में इस सेलिंग के दो रीजन थे। सबसे पहला रीजन हमारा यही था मार्केट की अपना क्या है, ऑल टाइम हाई पे मार्केट चल रहा है, ठीक है। जब ऑल टाइम हाई पे मार्केट है तो यहाँ पे बहुत सारे जो शॉर्ट्स प्लान कर रहे होंगे लोग एंड एक रिजेक्शन छोटा सा मार्केट में हमें देखने को मिल सकता है। दूसरी चीज़ हमारी क्या हो जाती है, न्यूज़ हो जाती है। अब न्यूज़ के अंदर कौन सा टॉपिक मार्केट के अंदर इफेक्ट कर रहा है वो है इलेक्शन, क्योंकि आप लोगों को पता है अगर इलेक्शन है तो मार्केट में एक अच्छा खासा हमें बुल रन देखने को मिलेगा एंड सभी लोगों ने अपनी पोजीशन भी यहाँ पे बना रखी होगी बुल रन के लिए। लेकिन मार्केट ने क्या किया है, जितने भी पहले से जो लोग प्रिपेयर हैं, जिन्होंने पहले से अपनी एंट्री बना रखी है, स्विंग ट्रेडिंग बना रखी है, उन लोगों के लिए मार्केट ने क्या किया, एक अच्छी सी सेलिंग दिखाई है। इस सेलिंग में लगभग सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट लोग जिन्होंने सिर्फ अपना चार्ट देख के या फिर बिना किसी फंडामेंटल या फिर टेक्निकल एनालिसिस के पोजीशन बनाई थी, उनकी पोजीशन मार्केट में निकल चुकी है। अब कल के दिन मार्केट हो सकता है हमें अच्छा खासा गैप अप देखने को मिल जाए। अगर मार्केट हमें गैप अप देखने को मिलेगा, बाईस पाँच सौ के ऊपर देखने को मिलेगा, उसके बाद हम लोग मार्केट में एक अच्छी सी रिकवरी प्लान कर सकते हैं। एंड यही देखो कुछ होने वाला है। एस एल हंटिंग के अकॉर्डिंग भी हम लोग अगर यहाँ पे देखें मार्केट में तो यहाँ पे अच्छे खासे मार्केट में सेलर प्रेजेंट है। अब मार्केट में जो ये रिट्रेसमेंट हुआ है एंड जो ये रिट्रेसमेंट हुआ है, इसमें कोई भी जो बड़े प्लेयर्स है ना उनको इफेक्ट नहीं पड़ा है, क्योंकि छोटा सा रिट्रेसमेंट हुआ है। अब मार्केट क्या करेगा, कल के दिन बाईस पाँच सौ के ऊपर गैप अप ओपनिंग दे देगा, उस गैप अप ओपनिंग दे देगा। उसके बाद अगर मार्केट पूरा अपना रिकवर करेगा ना तब यहाँ पे जिन्होंने सेलिंग कर रखी है उनके एसएल मार्केट में हिट होंगे एंड फिर मार्केट अपना एक नया हाई बनाता हुआ चला जाएगा। तो ये हमारा लॉजिक है कि यहाँ पे जितने भी सेलर हैं ना उनके एसएल मार्केट में हम लोगों को ऊपर की साइड मिलेंगे एंड ऊपर की साइड कहाँ पे मिलेंगे, बाईस सात सौ सतहत्तर, बाईस हज़ार सात सौ तीन, बाईस हज़ार छः सौ साठ हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करने वाले हैं। एंड सपोर्ट जोन की मैं बात करूँ तो बाईस पाँच सौ, बाईस चार सौ पैंसठ एंड बाईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस के लिए हमारे सपोर्ट जोन होने वाले हैं। सेलिंग आप लोगों को पता है ये सिर्फ पैनिक करने के लिए मार्केट में दिखाई गई थी, डायरेक्ट इन्वेस्टर को टारगेट करने के लिए मार्केट में ये सेलिंग हुई थी एंड मार्केट ने उनको टारगेट भी कर लिया क्योंकि अच्छी खासी गिरावट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिली है एंड यहाँ पे बहुत से लोगों ने अपनी पोजीशन भी सिक्योर ऑफ कर ली होगी। तो देखते हैं फिर Nifty के अंदर हम लोग प्लान कर रहे हैं कि अगर मार्केट हमें गैप अप देखने को मिलता है तो उसके बाद हम लोग अपना पी साइड में अपना कोई भी प्लानिंग नहीं रखने वाले हैं, अपना बुलिश व्यू रखने वाले हैं। बाकी देखते हैं, अगर आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड इसके बाद हम लोग करते हैं BANK NIFTY के एनालिसिस एंड उसके बाद Hero zero लेवल्स के बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखना। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अब यहाँ पे Nifty बैंक का चार्ट हम लोगों ने खोल लिया है एंड यहाँ पे आप लोग देखो मार्केट में Nifty बैंक ने भी सिर्फ एक ही कैंडल ओपन होती ही ग्रीन बनाई थी, उसके बाद मार्केट में अच्छी खासी हमें गिरावट देखने को मिली थी। एज जो भी Nifty में रिट्रेसमेंट था सेम टू सेम मार्केट ने यहाँ पे रिट्रेसमेंट की है, यानी कि यहाँ पे सिर्फ प्लानिंग यही है कि ऑल टाइम हाई के कारण मार्केट में हमें एक अच्छी गिरावट देखने को मिली है। उसके बाद मार्केट में ये जो रिट्रेसमेंट हो रहे हैं, जो भी फ्रेश बैंक जिन्होंने यहाँ पे लगाई है उनको टारगेट करने के लिए या फिर उनको पैनिक करने के लिए मार्केट में ये रिट्रेसमेंट हमें दिखा है। एंड अगेन मार्केट ने जाते जाते एक छोटा सा हमें साइन भी दिया है मार्केट ने कि हो सकता है अगर गैप अप ओपनिंग मिलती है, मार्केट हमें देखने को मिलता है उनचास हज़ार के ऊपर ओपनिंग देखने को मिल जाती है, उनचास हज़ार सौ के ऊपर हमें ओपनिंग देखने को मिल जाती है, तो उसके बाद अच्छा खासा मार्केट यहाँ पे बुलिश रहने वाला है। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, ये सेलिंग सिर्फ इसीलिए हुई है कि जो भी बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं या फिर आप लोग बोल सकते हो जो रिटेल इन्वेस्टर हैं उनको मार्केट टारगेट कर सके, क्योंकि हर बार ऐसा होता है मार्केट इलेक्शन से पहले एक हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है एंड उसके बाद मार्केट अपना वापस से बुल रन कंटिन्यू रखती है। तो BANK NIFTY के लिए हमारा पहला रेजिस्टेंस होने वाला है उनचास हज़ार छः सौ पचास का, दूसरा रेजिस्टेंस हमारा होने वाला है उनचास हज़ार चार सौ अठहत्तर का एंड तीसरा रेजिस्टेंस हमारा उनचास हज़ार छः सौ बासठ का होने वाला है। उसके बाद मार्केट में एक और रेजिस्टेंस जो कि हमारा बचा हुआ रह जाता है अड़तालीस हज़ार सात सौ सॉरी अड़तालीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर का। दो हमारे पास सपोर्ट है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी एंड अड़तालीस हज़ार चार सौ तियालीस। बाकी मार्केट में हमारा बुलिश व्यू रहने वाला है क्योंकि आप लोगों को पता है ये सेलिंग सिर्फ लोगों को पैनिक करने के लिए एंड बहुत से लोगों ने अपनी सेलिंग भी भी करी होगी, तो मार्केट ने जो भी इन्वेस्टर है उनको टारगेट कर लिया, लोगों को सेल करवाना था, सेलिंग भी मार्केट के अंदर हो चुकी है। अब मार्केट वापस से अपना अप ट्रेंड कंटिन्यू करेगा एंड नया हाई मार्केट में हमें देखने को मिलेगा। तो अब हम लोग चलते हैं अपना MIDCAP NIFTY पे एंड MIDCAP NIFTY में आपको Hero zero लेवल डिस्कस करने हैं। उसके बाद मार्केट में देख लेते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे देखो मार्केट ने क्लोजिंग कहाँ पे दी है। मार्केट ने क्लोजिंग दी है हमें ग्यारह हज़ार बासठ के ऊपर।
ग्यारह हज़ार के ऊपर यहाँ पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है ग्यारह हज़ार बासठ पर, यानी कि मार्केट में अच्छा खासा बुलिश व्यू हम लोग रख सकते हैं, क्योंकि ग्यारह हज़ार का जो साइकोलॉजिकल नंबर है उसके ऊपर मार्केट ने हमें अच्छी खासी क्लोजिंग दे दी है। एंड यहाँ पे देखो सेलिंग तो हमें मार्केट के अंदर यहाँ भी देखने को मिली थी, लेकिन एज यूजुअल कम थोड़ी सेलिंग थी मार्केट में। एंड जाते जाते मार्केट ने देखो एक चार्ट पैटर्न भी बनाया है। अगर यहाँ पे मैं आप लोगों को ट्रेल लाइन जैसा कुछ बना के दिखाऊँ तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे एक ट्रेल लाइन मार्केट बना रहा था एंड इसका ब्रेकआउट करने के बाद मार्केट ने क्या दिया, यहाँ पे क्लोजिंग दी है। तो मार्केट में कहीं ना कहीं यही साइन है कि जो ये जो सेलिंग हुई है ना, जितनी भी सेलिंग हुई है Nifty के अंदर, BANK NIFTY के अंदर, अपना MIDCAP NIFTY के अंदर, फिन Nifty के अंदर, सारी सेलिंग सिर्फ लोगों को ट्रैप करने के लिए है। एंड बहुत से लोग यहाँ पे ट्रैप हो भी चुके हैं, तो मार्केट अपना फिर से अप ट्रेंड कंटिन्यू रखेगा। एंड हमारे लिए जो Hero zero के लेवल्स होने वाले हैं, सबसे पहला हमारा रेजिस्टेंस होने वाला है ग्यारह हज़ार एक सौ इकसठ का, दूसरा रेजिस्टेंस हमारा ग्यारह हज़ार आठ का होने वाला है, ग्यारह हज़ार एक सौ आठ का। एंड सपोर्ट जोन की बात करूँ तो ग्यारह हज़ार छब्बीस का पहला सपोर्ट होने वाला है एंड दस हज़ार बानवे नौ सौ बानवे का दूसरा हमारा सपोर्ट होने वाला है। तो ये सारे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल मैंने बता दिए। Hero zero की प्लानिंग अगर आप लोग कर सकते हो तो बुली साइड में हम लोग मार्केट में प्लान करेंगे। एंड अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि Live Market में जो भी एनालिसिस होती है वो आप लोगों को वहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाती है। एंड अब देखते हैं मार्केट में बुलिश व्यू हमारा रहने वाला है, तीनों की हम लोगों ने एनालिसिस किया है, Nifty, bank Nifty and mid cap Nifty. तो बाकी मार्केट ओपन होने के बाद हम लोग अपना प्लान एग्जीक्यूट करेंगे, उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट एनालिसिस वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।